नमस्कार साथियों, तो क्या हाल चाल है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट vocabulary के बारे में, जो काफ़ी बार एग्जाम्स में रिपीट होती है एंड वैसे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सो हमारा पहला वर्ड है इनकॉर्पोरेटेड। इनकॉर्पोरेटेड का मतलब होता है इन्वॉल्व होना, किसी चीज़ में शामिल होना, यानी कि सम्मिलित होना। सो क्या हो जाएगा? शामिल होना, या फिर हम कह सकते हैं इन्वॉल्व होना, इन्वॉल्व होना। अगला वर्ड है बाइगोट। बाइगोट का मतलब होता है कट्टर, जो किसी एक चीज के पीछे पागल रहता है, किसी और चीज को नहीं मानता। जैसे कि बहुत सारे लोग अपने धर्म को लेकर बहुत ही कट्टर होते हैं, वो किसी और चीज में विश्वास नहीं रखते या फिर सुनना भी पसंद नहीं करते हैं। तो बाइगोट का मतलब होता है कट्टर, इसका सिनोनिम होता है ऑर्थोडॉक्स। सो बाइगोट का मतलब क्या हो जाएगा? कट्टर, एंड इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? ऑर्थोडॉक्स। अगला वर्ड है इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है भी शामिल होना, यानी कि ये इसका इनकॉर्पोरेटेड का सिनोनिम हो जाएगा। एंड इसका अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इन्वॉल्व, यानी कि शामिल होना। अगला वर्ड है इग्नाइट। इग्नाइट का मतलब होता है आग लगाना, किसी को भड़काना या फिर किसी के कान भरना। सो इग्नाइट का हम सिंपली अर्थ ले सकते हैं आग लगाना या फिर किसी को भड़काना। क्या भड़काना? किसी को भड़काना। अगला वर्ड है कैप्टिवेट। कैप्टिवेट का मतलब होता है अट्रैक्ट करना, किसी को अपनी ओर आकर्षित करना। सिंपल वर्ड मतलब मीनिंग ले सकते हैं हम, किसी को आकर्षित करना। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा हिंदी में? आकर्षित करना, या फिर कह सकते हैं हम अट्रैक्ट करना। अगला वर्ड है एस्केलेटिंग। एस्केलेटिंग का मतलब होता है इंक्रीज करना, बढ़ना। सो इसका हिंदी में लिख सकते हैं मीनिंग बढ़ना, एंड इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? इनकरेज, बढ़ना। लास्ट वर्ड है हमारा स्विंडल। स्विंडल का मतलब होता है धोखा देना, चीट करना, यानी कि फ्रॉड करना। सो इसके सारे सिनोनिम हो जाएंगे। हिंदी में लिखेंगे हम धोखा एंड इसके सिनोनिम क्या हो जाएंगे? चीट करना, या फिर कह सकते हैं हम फ्रॉड करना। अगला वर्ड है हमारा स्टास। स्टास का मतलब होता है सीक्रेट, रहस्य, यानी कि गुप्त रूप से। सो स्टास का सिनोनिम क्या हो जाएगा? सीक्रेट, या फिर हम एक और सिनोनिम लिख सकते हैं फर्टिव या फर्टिवली। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम। स्टास का मतलब क्या है? सीक्रेट, रहस्य। अगला वर्ड है हमारा डिस्ट्रोट। डिस्ट्रोट का मतलब होता है वरीड, स्ट्रेस्ड, डिप्रेस्ड, जो टेंशन में है, चिंता में है। सो डिस्ट्रोट का मतलब क्या हो जाएगा? वरीड। अगला सिनोनिम क्या हो जाएगा? Stressed, double S E D. इसके अलावा क्या हो जाएगा? डिप्रेस्ड। तो ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे किसके? डिस्ट्रोट के। इसका मतलब क्या है? स्ट्रेस, जो चिंता में है, यानी कि टेंशन में है। अगला वर्ड है हमारा फ्लुएंटली। फ्लुएंटली का मतलब होता है स्मूथली बोलना, यानी कि बहुत ही फ्लो में बोलना, बहुत ही साफ स्पष्ट रूप से बोलना। तो फ्लुएंटली का मतलब होता है जब हम कोई लैंग्वेज बोलते हैं, कोई चीज़ बोलते हैं, तो बिना अटके बिना रुके लगातार एक फ्लो में बोलते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? फ्लुएंटली, यानी कि एक लयबद्ध तरीके से बोलना। तो इसे हम कहेंगे स्मूथली। स्मूथली यानी कि बहुत ही साफ, बहुत ही स्पष्ट तरीके से बोलना। अगला वर्ड है हमारा इंट्रीम। इंट्रीम का मतलब होता है टेम्परेरी, ट्रांजिएंट, यानी कि कुछ समय के लिए, क्षणिक, बहुत ही कम समय के लिए। सो इंट्रीम का सिनोनिम क्या हो जाएगा? टेम्परेरी, या फिर हम कह सकते हैं ट्रांजिएंट। इसका एक सिनोनिम और होता है ट्रांजिएंट। अगला वर्ड है हमारा एग्रेवेट। एग्रेवेट का मतलब होता है वर्सन, यानी कि बेकार, बिल्कुल ही खराब। सो इसको सिनोनिम क्या हो जाएगा? एक तो हो जाएगा वर्सन, यानी कि बिल्कुल ही बेकार, एंड सेकंड हो जाएगा प्रोफ्लिगेट। प्रोफ्लिगेट इसका मतलब क्या होता है? एग्रेवेट यानी कि वर्सन, बेकार, खराब। अगला वर्ड है हमारा हापलेस। ये होपलेस नहीं है, क्या है? हापलेस। हापलेस का मतलब होता है अनलकी, अनफॉर्चुनेट, यानी कि जिसका भाग्य साथ ना दे, जिसका, जिसकी किस्मत ही खराब हो, ये इस तरीके से हम समझ सकते हैं। तो हापलेस का मतलब होता है अनलकी, या फिर हम कह सकते हैं अनफॉर्चुनेट।
अनफॉर्चुनेट यानी कि अनलकी। एंड लास्ट वर्ड है काम। काम का मतलब होता है पीस, शांति। सो इसकी सिनोनिम बहुत सारे हो जाएंगे, जैसे कि सेरिन, सेरिन का मतलब होता है शांति। अगला वर्ड है पीस, पीस का मतलब ये होता है। अगला वर्ड है टर्मोइल, इसका मतलब भी यही होता है। एंड एक वर्ड और है tranquillity, T R N Q U I L I T Y. Tranquillity का मतलब भी क्या होता है? काम, यानी कि पीस और शांति। सो, इस video में यही तक। उम्मीद करते हैं आपको ये सारे वर्ड अच्छे से समझ में आए होंगे, आपने इससे कुछ सीखा होगा। सो, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए video को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।